नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज हम बात करेंगे कि मिशन कावेरी जो भारत चला रहा है उसका क्या रिश्ता है और किससे रिश्ता है। ध्यान से देखिए यह नक्शा, यह नक्शा है अफ्रीका के सूडान का। सूडान में भीषण संघर्ष चल रहा है। यह भीषण संघर्ष वहां दो सैन्य ताकतों के बीच है और इन दो सैन्य ताकतों के बीच जो संघर्ष चल रहा है उसकी कहानी क्या है यह तो हम बताएंगे ही बताएंगे। साथ ही यह भी जानना जरूरी है कि अफ्रीका के इस मुल्क में जो हिंसा चल रही है उसमें शांति की कोई राह निकलेगी और अगर निकलेगी तो कैसे। आइए इस पर बात करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आज पड़ताल दुनिया भर की में हम सबसे पहले चल रहे हैं सूडान की तरफ। लगातार जो खबरें आ रही हैं, वीडियोस आ रहे हैं, वो परेशान करने वाले हैं। वहां जो गृहयुद्ध जैसी स्थिति बनी हुई है उसमें लगातार हिंसा बढ़ रही है। और आ, हम आपसे यह भी जानना चाहेंगे कि जिस तरह से घटनाक्रम हो रहा है, दर्शक इस नक्शे को देख सकते हैं। Egypt ने अपनी सेना भेजी, उस सेना को कुछ एक सेक्शन ने वहां पे उसको अरेस्ट किया, फिर वापस उसकी रिहाई हुई। ये सब जो चल रहा है, सूडान जल रहा है और राहत के कोई आसार नहीं। क्या कारण है इसका?
देखिए, तीन पहलू हमको इस पे देखनी पड़ेगी। एक तो है कि सूडान की अंदरूनी स्थिति, उसमें क्या क्या कहेंगे, दरार क्या है, क्यों आज फिर से वहाँ पर संघर्ष इस तरह से आर्म्स लड़ाई शुरू हो गया है, वो भी मिलिट्री का मिलिट्री का ही दो हिस्सों में, उसकी इतिहास क्या है। और यहाँ पर सूडान की याद रखनी पड़ेगी, बड़े लंबे स्ट्रगल हुए हैं। उसकी बशीर तीस साल के डिक्टेटर था, उसको निकालने के लिए साउथ सूडान नॉर्थ सूडान के बीच में सिविल वॉर था, साउथ सूडान आज़ाद हुआ और बशीर इसके बाद भी सूडान की, जो उस वक्त नॉर्थ सूडान कहते थे, उसके बादशाह बन के या कहेंगे जो भी डिक्टेटर कह कह के वो रहे थे। और इसके बाद बड़े पैमाने पर जो संघर्ष हुआ उसको बशीर को जाना पड़ा। पर उसकी जो सवालें हैं कि सिविलियन रूल आएगी, मिलिट्री के जो दो टुकड़े हैं जिसकी आप बात चर्चा कर रही हैं अभी, कि एक टुकड़ा है जो कि ओरिजिनल मिलिट्री जिसके आधार पर बशीर डिक्टेटरशिप अपना कायम रखा था, दूसरा फोर्स है जो कि दारफुर इलाके में वहाँ पर बड़े पैमाने पे एट्रोसिटीज़ की थी, जनजावीद मिलिशिया के नाम से थे, जाने जाते थे।
हम्म जी। हम्म।
बाद में उसको इस वक्त RSF कहा जाता, rapid support force के नाम पे पहचाना जाता है।
RSF कहा जाता है, rapid support force. हम्म
पर वो मिलिशिया की स्ट्रक्चर अभी भी है और उसका नेता जो है हेमटी है, जबकि बशीर के बाद मिलिट्री लीडर जो है इस वक्त बुरहान है, वो इस वक्त सत्ता उसके हाथ में है।
हम्म बुरहान है। तो दरअसल दोनों सेक्शंस के बीच लड़ाई चल रही है और बहुत भीषण तरह से युद्ध है वहाँ पर।
और इसमें जो सिविलियन रूल की जो बात थी वो इस वक्त पिक्चर से गायब है, पर वो फोर्सेस अभी भी बरकरार है और उनको ये कहना है कि सिविलियन रूल पे ये दिया जाए, हस्तांतर किया जाए, मिलिट्री रूल ख़त्म हो और ये मिलिट्री रूल में जल्दबाजी में जो हर तरफ से प्रेशर था इसको तय करने के लिए कैसे RSF रैपिड सपोर्ट फोर्स को कैसे मिलिट्री में शामिल किया जाएगा, इस पे जो दो क्या कहेंगे बाहुबली है, मिलिट्री आधार पे दोनों के बीच में लड़ाई है, कौन ऊपर होगा या कौन किसकी कितना सिक्के में क्या आएगा, सूडान का ये लड़ाई है हकीकत।
जी, और जब हम आ, मैं आपसे जानना चाह रही थी कि Egypt जो है, Egypt इसमें एक बहुत अहम रोल अदा कर रहा है, लीबिया का भी रोल है, और Egypt की जो सेना आई यहाँ पर उसके बारे में भी बहुत अहम इंटरवेंशन था, क्योंकि वो बुहरान के समर्थन में बताया जाता है कि उसने अपनी सेना भेजी जिसे हेमटी के ग्रुप ने पकड़ लिया, उस समूह ने पकड़ लिया।
तो एक तो बताता है कि ये दोनों की ताकत, मिलिट्री ताकत इस वक्त सूडान में है, ऐसा नहीं किसी की बोलबाला है अभी, इसीलिए लड़ाई अगर चलेगी तो लंबी चलेगी। दूसरी बात, अगर आप जो कह रहे हैं तो मैं इसका दो तस्वीर आपको सामने रखना चाहूँगा। एक तस्वीर तो ये है कि सूडान में जो बीच बचाव करने की बात कर रहे हैं, कि कुछ इंटरवेंशन कर रहे हैं, वो उनकी स्थिति क्या है। तो पहली बात तो है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे चाहे यूनाइटेड नेशंस हो, चाहे यूरोपियन यूनियन हो, चाहे अमेरिका हो, इनका कोई इसमें खास दखल अंदाजी दिखाई नहीं दिखाई नहीं पड़ता।
अभी कोई भूमिका, हाँ, भूमिका दिखाई नहीं दे रही।
इस पे जो भूमिका दिख रहा है कि जो अंतर्राष्ट्रीय ताकतें हैं उनका खास यहाँ पर इस वक्त इन्फ्लुएंस दिखाई नहीं पड़ता,
यानी सूडान में जो अभी चल रहा है उसमें अमेरिका, यूरोप और बाकी जो शक्तियां हैं उनका कोई दखल नहीं है।
चल रहा है, खास दखल अंदाजी इस पर दिख नहीं रहा। चाइना, रशिया किसी की खास रोल दिख नहीं रहा है। हालांकि चीन का काफ़ी प्रभाव इस वक्त अफ्रीका में है, पर इस चीज़ में अभी भी उनका कोई इस तरह से दखल अंदाजी दिख नहीं रहा है। ना कि भारतवर्ष का, जिसका अभी आप जानते ही तस्वीरें आ रही हैं कि हमारे लोग भी हैं, निकाल के लिया जा रहा है पोर्ट सूडान से, उनको वापस लाया जा रहा है।
वहां से लोगों को निकाल कर हाँ ले जा रहा है।
तो खास इस तरह की अंतर्राष्ट्रीय इशू ये बना नहीं, ना कि अंतर्राष्ट्रीय ताकतें इसमें खास मौजूद हैं। तो ताकत कौन कौन से इसमें है? एक है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। आपको याद होगा हम जब यमन की बात करते थे तो सूडान की काफ़ी सेनाएं यमन के यमन गए थे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की छाया, छत्र छाया में।
जी। जी।
एक्चुअली उनको पैसा दे के उनको लड़ाया जा रहा था यमन में यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के क्या कहेंगे उसके पेट्रोनेज नहीं, उसकी डायरेक्ट फ्लैग के अंडर में ही ये लोग जा रहे हैं, लड़ाई जा, जा, जाके, क्योंकि United Arab Emirates, Saudi Arabia, ये दोनों यमन में लड़ाई में शामिल थे।
उसके मतलब उसके बर्दस्त था, उसकी पेट्रोनेज था उसका पर। लड़ाई चल रही थी। जी।
आपको याद होगा कि Saudi Arabia, United Arab Emirates और यमन, ये दोनों सेनाएं यहाँ भेजी थी और इस सेनाओं में, इस यूनाइटेड अरब सेनाओं में सूडान के काफ़ी सेना शामिल थे।
जी। जी। जी।
उनको पैसा दे के, वो भी एक सूडान की सरकार की आमदनी थी कि उनकी मिलिट्री वहाँ थी।
हम्म। तो अभी जो सूडान में चल रहा है उसमें भी यूएई और सऊदी अरब का भूमिका है,
ख़ास तौर से यूएई का भूमिका है, क्योंकि जो Egypt के सेनाएं पकड़े गए थे उन्होंने Egypt यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के मदद से ही उनको मुक्त किया, क्योंकि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के लगता है हेमती पर भी एक इन्फ्लुएंस है। दूसरी बात, सूडान देखें तो इसमें एक तो ये ताकतें अभी भी सूडान में कुछ ना कुछ एक्टिविटी दिखा रहे हैं, Egypt की है, Egypt की मैं और एक चर्चा इस पे लाना चाहूँगा बाद में। और लीबिया में हफ्तार है, वहाँ पे हफ्तार भी, उसका भी एक हाथ लगता है सूडान में है, और हफ्तार इस वक्त हेमती के साथ है, जबकि Egypt वो है बुरहान के साथ।
और इधर लीबिया, जी, ये बहुत अहम है। बुहरान के साथ।
और लीबिया में Egypt और हेम, Egypt और हफ्तार एक ही साइड में है, Egypt हफ्तार को समर्थन करता है।
हम्म।
तो एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है, दोनों के स्वार्थ क्या क्या है देश देख के चुनते हैं।
हम्म।
पर एक बात साफ है कि ये इलाके का जो इशू हो रहा है इस वक्त, इसमें बहुत बड़ा बाहरी ताकत शामिल नहीं है। इतना, इतनी बात है कि ये जो झगड़ा शुरू हुआ दोनों मिलिट्री कमांडर्स के बीच में, इसका वजह ये भी है कि सिविलियन रूल जल्दी लाने के लिए बहुत प्रेशर जो था अंतर्राष्ट्रीय फोर्सेस की थी, तो उसमें ये जो बातचीत है कैसे दोनों को जुड़ा जाएगा ये तय नहीं हुआ, और वही लगता है कि वजह है कि इसकी लड़ाई फिर से उभर के आ रही है।
जी। हम्म। जी, एक चीज मैं आपसे जानना चाहूंगी कि Egypt ने जो अपनी सेना भेजी यहाँ पर बुहरान के पक्ष में, उसका क्या इंटरेस्ट है, क्यों सीधे सीधे उसने भेजी? क्योंकि इसके पीछे की कहानी भी बहुत दिलचस्प है जो लोगों को पता होनी चाहिए।
देखिए, ये आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा, क्योंकि इसके पीछे एक दूसरी तरह की इश्यूज इस इलाके के लिए है। ये है यहाँ पर एक डैम जो है ये बनाया जा रहा है, ये बना रहा है इथियोपिया। इथियोप ये है नील नदी, और नील नदी आप जानते ही हैं Egypt के लिए कितनी अहमियत रखती है।
जी। जी।
वो तो उस हिसाब से उनकी पूरी जो पानी, फ्रेश वाटर जो है,
हम्म। हाँ, सभ्यता के साथ साथ सारा विकास क्रम जो है उनका,
बहुत बड़ा हिस्सा वो आपका नील नदी से आता है।
हम्म।
तो इसमें ये जो डैम है इसके खिलाफ बहुत शोर Egypt ने मचाया है, क्योंकि सही बात तो यह है कि कोई भी देश राइपेरियन देशों के जो इस नदी के ऊपर है, उनको बिना कंसल्ट किए डैम का कितना हाइट होगा, कितना पानी जाएगा, नहीं जाएगा, ये निर्धारित नहीं कर सकता है।
जी। मतलब उनको पूछना चाहिए कि कितना होगा।
बिल्कुल, हमारे यहाँ लिए इंडस पैक्ट जो है, पाकिस्तान और हिंदुस्तान भारतवर्ष के बीच में जो है, इसीलिए है कि हम ऊपर के राइपेरियन अगर हैं तो हम सब पानी रोक लेंगे तो जंग होगा।
जी। हम्म हम्म
तो इसीलिए इसको इंडस ट्रीटी बेसिन ट्रीटी है, जिसमें पाकिस्तान, हिंदुस्तान दोनों शामिल है।
हम्म। मतलब जहाँ से नदी का उद्भव है, जहाँ से नदी शुरू हो रही है और उसका फ़ायदा जिन जिन देशों को मिल रहा है या इलाकों को मिल रहा है, राइपेरियन मतलब ये हुआ आपका कहना।
तो हाँ जो नदी के दोनों पार बसे हुए हैं, राइपेरियन नदी देश है तो अगर अपर राइपेरियन जो पहले उत्स के नज़दीक है, वहाँ अगर पानी को रोक लेंगे, इस वक्त इथियोपिया है, सूडान और Egypt दोनों इसमें इसका क्या कहेंगे, नुकसान, उनको नुकसान हो सकता है।
जी। वो इथोपिया है। इस इससे फ़ायदा लेते हैं। नहीं, अगर बाँध बनाया तो नुकसान होगा। जी।
हाँ अगर इसीलिए मैंने कहा कि अगर एक ऐसा देश जो उत्स के पास है, नदी का स्रोत रोक देता है, बड़ा डैम बना के पानी रोक देता है और इसका बड़ा हिस्सा अपने देश में इस्तेमाल करता है, दूसरे देशों में जाने नहीं देता है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय कानून के खिलाफ होगा और ये ऐसी इशू है जिसपे जंग होता है और हुआ है। तो ये चीज Egypt के लिए बड़ा खतरनाक है क्योंकि नील नदी आप जानते ही Egypt का लाइफलाइन है।
जी। जी। जी।
तो ये इसीलिए वो चाहते हैं कि सूडान में जो भी सरकार हो वो सरकार Egypt के पक्ष में हो, इसीलिए उन्होंने बुरहान को मदद कर रहे हैं।
बुरहान को सब संबल
हालाँकि बुरहान एक तरफ है और हफ्तार दूसरे तरफ है, वो आपका हेमटी के साथ है, जबकि मैंने पहले कहा कि लीबिया में Egypt और ये आपका हफ्तार एक ही साथ मिलकर काम करते हैं।
हम्म। जी। हफ्तार। जी।
तो ये एक पानी के ऊपर ये चीज भी चल रहा है इस इलाके में, ये भी एक मैं कहूँगा
तो ये ये भी एक इस युद्ध में एक फैक्टर के तौर पे, कारक के तौर पे आ, काम हो रहा है, हस्तक्षेप के तौर पे।
हाँ, इस वक्त मैं नहीं कहूँगा इस ये कारण है, बट इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ये फोर्सेस जो प्ले कर रहे हैं उनका स्टेक इस नदी से भी है, ये मैं कहना चाहता था, ख़ास तौर से Egypt का।
जी। Egypt का। हमारे दर्शक ये भी देख सकते हैं कि ये जो लाल निशान है ये वे इलाके हैं जहाँ पर संघर्ष चल रहा है, भीषण संघर्ष के जो पूरे इलाके हैं उन्हें हमने चिन्हित करने की कोशिश की है। अब मैं चाहूँगी कि थोड़ा दर्शकों को ये भी पता चले कि हम जो दो समूहों की बात कर रहे हैं, दो सशक्त समूह जो यहाँ लड़ रहे हैं, बुरहान और हेमटी दोनों के बीच में, वो उसका क्या संबंध यहाँ सूडान के जो एथनिक मैप है, दर्शक देख सकते हैं कि यहाँ एथनिक मैप है, इससे क्या उनका रिश्ता है और खास तौर से जो पूरा इलाका जहाँ से RSF शुरू हुआ उसका क्या रिश्ता है?
तो ये एक ऐतिहासिक इशू है कि सूडान एक सिविल वॉर से गुजर चुका है। साउथ सूडान, नॉर्थ सूडान पहले अलग अलग देश नहीं थे।
एक ही थे।
इस वक्त सूडान अलग हुआ, नॉर्थ सूडान जिसे हम कहेंगे साउथ सूडान उससे अलग हो गया। मूलतः तेल का इलाका साउथ सूडान है, उसका भी एक बड़ा स्रोत पाइपलाइन जो है जाता है आपका पोर्ट सूडान से, ताकि वहाँ उसको करीब मेरे ख्याल से पर बैरल नौ डॉलर मिलता है।
जी।
तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे लोगों का कहना है कि ये फ्लो चले, क्योंकि तेल रुक जाएगा तो हमारी काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो वहाँ पर फोकस है इसलिए भी है कि तेल के दाम बहुत ज़्यादा ना जाए और उसके साथ वैसी लड़ाई चल रहा है, तेल का स्रोत बंद नहीं होना चाहिए।
जी।
पर आपने जो सवाल किया कि वो था कि RSF जो ये रैपिड सपोर्ट फोर्स की जो बात कही जा रही है, ये एकदम मिलिशियास थी और इस मिलिशिया उस सिविल वार के साथ साथ दाफूर करके जो इलाका है, इस इलाके में उन्होंने काफ़ी अत्याचार किया, बड़े पैमाने पे मैसेकर्स किया किए और इसके लिए कुख्यात है।
सपोर्ट फोर्स है। जी।
तो ये जन जंजाविद मिलिशियास एक बहुत बड़ा हिस्सा इस वक्त RSF में है।
जो बशीर के समय शुरू हुआ, हमें ये भी याद रखना चाहिए कि बशीर ने,
बशीर जो उस पर तीस साल की उसकी डिक्टेटरशिप थी और साउथ सूडान नॉर्थ सूडान का सिविल वार की जो हम बात कर रहे हैं, बशीर के नेतृत्व में ही हुआ है।
तो ये वहां से मिलिशिया यानी जो एक निजी आर्मी थी, ये इस इलाके को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने शुरू की थी।
और बशीर का समर्थन था। बशीर के खिलाफ जो संघर्ष हुआ है पॉपुलर फोर्सेस की, हमको भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि बशीर गया ही इसीलिए कि पॉपुलर फोर्सेस, डेमोक्रेटिक फोर्सेस वहाँ पर है और सूडान पे बड़े पैमाने पे संघर्ष में सिविल डिसोबीडियंस जिसे कह सकते हैं उस तौर पे आए थे। पर ये जो मिलिशिया हम जिसकी जिक्र कर रहे हैं, दारफूर के ऊपर जो अत्याचार हुआ था, बड़े पैमाने पे मैसेकर्स हुए हैं, उसका उस जंजाविद मिलिशिया एक्चुअली RSF के अंदर शामिल है। तो बशीर उनको पनपा था, पर ये दोनों मिलके अल्टीमेटली बशीर को हटाया, जबकि दे, जब देखा कि जन जनता की काफ़ी इसमें मांग आ रही है, संघर्ष हो रही है लोकतंत्र के लिए, पर इन दोनों के दिल में लोकतंत्र के लिए कोई जगह नहीं है।
मांग आ रही है लोकतंत्र के लिए और हम्म।
सवाल है कि तीसरी फोर्स जो वहाँ है, जनता, जो कि संघर्ष में आए हैं, उनका क्या रुख होगा, क्या उसको सूडान को जोड़ सकते हैं, फिर इकट्ठा कर सकते हैं और मिलिट्री का अपने जगह पहुंचाएं ताकि मिलिट्री मिलिट्री का काम करे, पर जो राज राज सत्ता है उसको पूरी तरह से कब्जा ना करे।
हम्म। दर्शकों को एक बात और, ये ध्यान से नक्शा देखिए, क्योंकि इसमें जो येलो यानी पीले में दिखाई दे रहा है वह अरब एथनिक ग्रुप्स हैं और बाकी अलग नस्लें हैं जो अलग अलग रंगों में आपको दिखाई दे रही हैं और इनको मिलाकर सूडान बना हुआ है। प्रबीर, ये बताएँ कि अभी तक जो संघर्ष चल रहा है उसमें क्या कोई बीच बचाव का रास्ता निकलता दिखाई दे रहा है? क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय सीन या जो अभी तक खिलाड़ी हैं वो तो गायब हैं, आपस में कुछ हो सकता है क्या यहाँ पर?
देखिए, सवाल यह है कि जो मिलिट्री ताकत है यहाँ दोनों की, चाहे वो बुरहान की हो चाहे वो हेमटी की हो, वो काफ़ी हद तक शहरी इलाकों में सीमित है। यहाँ के जो कहेंगे बड़े पैमाने जो रूरल एरियाज है उन पे इस तरह की कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है आर्म फोर्सेस की कम से कम टॉप में। और इन दोनों की ये है कि मिलिट्री को कब्जा करके हम पैसा बनाएं, ठीक है ना। बहुत सारे जो सूडान के दौलत है उसको कैसे हम हस्तांतरित कर सकते हैं, अपने हाथ में आए।
हम्म हम्म।
तो आम जनता के पक्ष में ये दोनों फोर्सेस काम नहीं कर रहे हैं। इनका है कि निजी संपत्ति बनाने में लगे हुए हैं और आर्म फोर्सेस दोनों की इस काम में लगे हुए हैं।
हम्म।
हालाँकि उसमें आर्म सोल्जर्स को तो इस पर कोई बेनिफिट नहीं है।
जी।
तो सवाल यह है कि इसीलिए जब तक तीसरा शक्ति, जो मैं कह रहा था पॉपुलर फोर्सेस जो बशीर तीस साल के डिक्टेटर को हटा चुका है, क्या वो फिर मैदान में आके इस इस देश को जोड़ सकता है नहीं, ये देखनी पड़ेगी।
उतरता है कि नहीं?
इस देश में अगर दूसरे लोग हस्तक्षेप न करें ताकि एक मिलिट्री को एक फोर्स सब समर्थन करे, दूसरा मिलिट्री फोर्स को दूसरा कोई समर्थन करे, वो ना करे, पर ये प्रेशर दे कि आप कम से कम अफ्रीकन यूनियन की इसमें बीच बिचाव करने की एक मौका मिले और इनके साथ मिलके कम से कम शांति के एक वातावरण तैयार करें, उस पर ये इंटरनेशनल प्रेशर देनी चाहिए। और ख़ास तौर से इस इलाके के फोर्सेस अगर एक करना शुरू करें, मेरे ख्याल से अफ्रीका के लिए एक नया रास्ता निकलेगा, या कि अफ्रीका की हर लड़ाई में जो है बाहर से बीच बचाव होने होते
बाहर से अमेरिका अमेरिका और यूरोप सहित तमाम ताकतें रहती हैं वहां पर।
ताकत हमने जो डिस्कस किया है, फ्रांस एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, इसके बाद अमेरिका इस वक्त कर रहा है, वो सब छोड़ के क्या अफ्रीका अपना प्रॉब्लम्स को खुद हल हल कर सकता है और ख़ास तौर से बीच बचाव अफ्रीकन यूनियन के दूसरे देश क्या कर सकते हैं, मेरे ख्याल से ये रास्ता होना चाहिए।
जी।
हाँ, ये बात सही है, सूडान अरब इलाका है, इसीलिए दूसरे अरब मुल्क जो है उसका भी एक इंटरेस्ट इस इलाके में है।
सऊदी अरब और यूएई काफी काम कर रहे हैं।
सऊदी अरब, यूएई, Egypt, इन सब की एक इंटरेस्ट होगा, लीबिया, सबके एक इंटरेस्ट होगा। पर मूलतः ये अफ्रीकन प्रॉब्लम अगर हम माने तो शायद वहीं से निकलना चाहिए और वो अफ्रीका के लिए एक बहुत बड़ा नया रास्ता होगा अंतर्राष्ट्रीय स्तर।
तो इसका हल भी वहीं से निकलना चाहिए। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है जो सूडान का गृह युद्ध हमें समझा रहा है। इसमें हमारी चिंता निश्चित तौर पे ज्यादा है क्योंकि वहां पर बड़े पैमाने पर भारतीय नागरिक फंसे हुए हैं। भारत के गरीब नागरिक जो रोजी रोटी के लिए सूडान जाते रहे हैं, उनके साथ साथ जो गृह युद्ध है वह यह बताने के लिए काफी है कि किसी भी मुल्क में जब दो सैन्य ताकतें टकराती हैं तब बड़े पैमाने पर बाकी देश कैसे प्रभावित होते हैं। और शायद आज की तारीख में हम और आप मिलकर यह उम्मीद करें कि यह गृह युद्ध जल्दी शांत हो और इसे सूडान और आसपास के देश ही मिलकर शांति की राह निकालें ताकि बड़े पैमाने पर युद्ध की विभीषिका ना फैले। शुक्रिया।